Hello friends, RSS teaching centre में आपका स्वागत है। आज हम Bihar daroga का सातवां वीडियो स्टार्ट करेंगे और इससे पहले हम पांच वीडियो यानी कि छः वीडियो अपलोड कर दिए हैं। आप नहीं देखें तो प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। आज सातवां वीडियो स्टार्ट करेंगे और इसका पीडीएफ भी सेंड कर दिया जाएगा RSS Teaching center Telegram पर। तो देर ना करते हुए फर्स्ट नंबर क्वेश्चन से चलते हैं। करा है फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कि कौन सा राज्य अपने राज्य में एटालिन जल विद्युत परियोजना को स्थापित करने का प्रस्ताव को पारित किया है? तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा। अरुणाचल प्रदेश की बात करेंगे तो ये जो एटालिन जल विद्युत परियोजना है, कहेगा कितना मेगावाट का है, तो याद रखिएगा तीस सौ संतानवे मेगावाट का है। और यह जो परियोजना है दिबांग नदी पर बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान दीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, करा है क्वेश्चन में कि भारत के रक्षा मंत्री श्री राजनाथ सिंह को किस देश ने तेजस नामक सफ़ेद घोड़ा उपहार में दिया है? तो दो का सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, मंगोलिया हो जाएगा। इसका सही आंसर मंगोलिया हो जाएगा। और याद रखिएगा, मंगोलिया की यात्रा करने वाले पहले भारतीय रक्षा मंत्री कौन थे? राजनाथ सिंह थे, याद रखिएगा। मंगोलिया की बात करेंगे तो मंगोलिया लैंडलॉक कंट्री में दूसरा सबसे बड़ा देश है। सबसे बड़ा लैंडलॉक कंट्री कजाकिस्तान है, दूसरा में मंगोलिया है। तो मंगोलिया इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, करा है क्वेश्चन में कि सर्कल नामक नई सुविधा देने वाला सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ट्विटर हो जाएगा। क्या? ट्विटर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि इलेक्ट्रॉनिक बैंक गारंटी ई वीजी जारी करने वाला भारत का पहला बैंक कौन सा है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, एच डी एफ सी हो जाएगा। क्या? H D F C. H D F C की बात करेंगे तो इसका जो स्थापना हुआ उन्नीस सौ चौरानवे में, कब? उन्नीस सौ चौरानवे में। और इसका मुख्यालय है जो कहाँ है? मुंबई में है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा मूनलाइटिंग शब्द का संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, रोजगार से है। किससे? रोजगार से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि करा एक्सरसाइज ककाडू 2022 का आयोजन किन दो देशों के मध्य आयोजित किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ। भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच नौसेना अभ्यास था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि भारत की पहली नाइट स्काई, भारत की पहली नाइट स्काई सेंचुरी कहाँ स्थापित की जा रही है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, लद्दाख हो जाएगा। कहाँ? लद्दाख हो जाएगा। लद्दाख की बात करेंगे तो क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि लद्दाख के जो उपराज्यपाल, नए उपराज्यपाल बने कौन है? तो बीडी मिश्रा हो जाएगा। कौन? बीडी मिश्रा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा? करा है क्वेश्चन में, करा है क्वेश्चन में कि पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित रामचंद्र मांझी का हाल ही में निधन हुआ, उनका संबंध किस क्षेत्र से है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी कि लोक नर्तक हो जाएगा। क्या? लोक नर्तक इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा हाल ही में, करा हाल ही में अर्जुन अवार्ड जीतने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर का निधन हो गया, उनका नाम क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि सलीम दुरानी हो जाएगा। क्या? सलीम दुरानी। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा कर रहा है क्वेश्चन में कर रहा है कि विश्व चैंपियनशिप में दो पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन बनी है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, विनेश फोगाट हो जाएगा। कौन? विनेश फोगाट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? कर रहा है क्वेश्चन में कि हाल ही के दिनों में चर्चा में रहा लेवर कप का संबंध किस खेल से है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, टेनिस से हो जाएगा। क्या? टेनिस से हो जाएगा। और डेविस कप का भी संबंध लॉन टेनिस से ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में कह रहा है कि जी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो इसका सही आंसर 2022 का रहा है तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा इंडोनेशिया के बाली शहर में। इंडोनेशिया के बाली शहर में 2022 में आयोजित हुआ, लेकिन 2023 की बात करेंगे तो जी ट्वेंटी का शिखर सम्मेलन भारत में आयोजन हो रहा है। और 24 की बात करेंगे तो ब्राजील में होगा और 25 की बात करेंगे तो साउथ अफ्रीका में किया जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन अब बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो करा क्वेश्चन में कि वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2021 के अनुसार दुनिया यानी कि सबसे प्रदूषित देश कौन है? तो इसका सही आंसर बांग्लादेश हो जाएगा। क्या? बांग्लादेश। देश में कहेगा तो बांग्लादेश, लेकिन राजधानी में कहेगा तो सबसे ज़्यादा प्रदूषित राजधानी नई दिल्ली हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि बजट 2023-24 के अनुसार भारत के श्री की स्थापना की घोषणा की गई, इसका संबंध है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, प्राचीन शिलालेखों के डिजिटल यानी कि डिजिटलीकरण से हो जाएगा भारत श्री की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि बजट 2022-23 के लिए घोषणा के अनुसार भारत 2020 यानी कि 2030 तक कितना गीगावाट सौर ऊर्जा का लक्ष्य प्राप्त करेगा? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 280, 280 यानी कि गीगावाट।
नेक्स्ट क्वेश्चन की अब बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, करा है क्वेश्चन में कि कर्नाटक सरकार ने किस तिथि को प्रेरणा दिवस के रूप में मनाने की घोषणा किया है। प्रेरणा दिवस यानी कि कब मनाया जाता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, सत्रह मार्च को मनाया जाता है। और प्रेरणा दिवस जो मनाया जाता है कहेगा किनके जन्मदिन पर मनाया जाता है, तो याद रखिएगा अभिनेता पुनीत राजकुमार के जन्मदिन पर मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, कह रहा है क्वेश्चन में कि भारत वन रिपोर्ट 2021 के अनुसार भारत का वनावरण है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, इक्कीस दशमलव सेवन वन प्रतिशत हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, और सबसे ज़्यादा वन क्षेत्रफल में मध्य प्रदेश में हो जाएगा, जबकि प्रतिशत की बात करेगा तो मिजोरम में हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है 2022 में कितने समुद्री तट को ब्लू फ्लैग लिस्ट में शामिल किया गया है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, दो गो को शामिल किया गया है। कितने वो, दो गो को शामिल किया गया है, जबकि भारत में अब तक कुल 12 समुद्री तट की सूची में शामिल किया गया है, टोटल कहेगा तो 12। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि जैव विविधता के संरक्षण से संबंधित समझौता भारत तथा किन देशों के मध्य हुआ है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, नेपाल के बीच। क्या हो जाएगा, नेपाल, इसका सही आंसर। और जैव विविधता की बात करेंगे तो जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है, 22 मई को। कब, 22 मई को मनाया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि भारत के नए महालेखा नियंत्रक सीजीए किसे नियुक्त किया गया है, तो अभी अट्ठाईसवें नंबर के नियुक्त किया गया है, तो इसमें नहीं दिया हुआ है, डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। और अट्ठाईसवें नंबर के जो नियुक्त हुआ है वर्तमान में कौन है, तो श्री दुबे है। कौन है, श्री दुबे को नियुक्त किया गया है, याद रखिएगा, श्री दुबे को नियुक्त किया गया है। और सत्ताईसवें नंबर के कहेगा सत्ताईसवें नंबर के कौन हो जाएंगे, तो भारती दास, जबकि वर्तमान अट्ठाईसवें नंबर के हैं श्री दुबे हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा है, करा है क्वेश्चन में कि मुलायम सिंह यादव के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन गलत है, तो कौन सा कथन गलत है देखते हैं। तो कह रहा है क्वेश्चन में कि वे तीन बार उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने, बिल्कुल सही है। वे एक बार देश के रक्षा मंत्री भी बने, ये भी सही है। वे आठ बार विधायक बने, ये भी सही है। करा इनका जन्म उत्तर प्रदेश के गोरखपुर में हुआ, यही गलत है, यही गलत है। तो इसका आंसर सही, यानी कि इसका जो आंसर होगा डी हो जाएगा। इनका जो जन्म हुआ है उत्तर प्रदेश के इटावा में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में करा है हाल ही में पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, के विनोद चंद्रन हो जाएगा। कौन, के विनोद चंद्रन। पटना उच्च न्यायालय की बात करेंगे तो इसका स्थापना उन्नीस सौ सोलह में हुआ। अब बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है मैथिली भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अजीत आजाद को। अजीत आजाद को सम्मानित किया गया। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पंचानवेवा ऑस्कर पुरस्कार के तहत सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे यानी कि किसने जीता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, ब्रेंडन फ्रेजर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है क्वेश्चन में कि साहित्य के क्षेत्र में किसे नोबेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, एनी एनॉक्स को सम्मानित किया गया है। किसे? एनी एनॉक्स को सम्मानित किया गया है, याद रखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि पैड़ा पद्धति क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, जंगल काटकर सूखे यानी कि सूखने छोड़ना, यानी कि एक तरह का से हम पैड़ा पद्धति को झूम कृषि भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि महादेव पहाड़ी किसका भाग है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सतपुड़ा का भाग हो जाएगा। किसका? सतपुड़ा का। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि दक्कन का पठार किस काल में निर्मित हुआ था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्रिस्टेशियस युग में, क्रिस्टेशियस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि बिहार के कितने जिले से होकर गंगा नदी प्रवाहित होती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, बारह। कितना? बारह जिला से होकर प्रवाहित होती है। सबसे ज़्यादा की बात करेंगे तो पटना जिला से इसकी लंबाई सबसे ज़्यादा है और सबसे कम लंबाई की बात करेंगे कि गंगा नदी कम लंबाई कहाँ प्रवेश करती है तो समस्तीपुर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कराए क्वेश्चन में कराए क्वेश्चन में कि भारत के भारत में भारत में एग्रो इकोलॉजिकल जोन्स की संख्या कितनी है? तो इसके सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, इक्कीस हो जाएगा। कितना? इक्कीस। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि प्रादेशिक विभाजन के दृष्टिकोण से नेपाल हिमालय की कुल लंबाई है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा 800 किलोमीटर। नेपाल हिमालय की बात करेंगे तो देखिए प्रादेशिक सीमा जो विभाजन करता है कौन कौन है, हम इसकी बात कर लेते हैं। सबसे पहले पंजाब हिमालय होता है, पंजाब हिमालय, पंजाब हिमालय किसके किसके बीच? तो सिंधु और सतलज के बीच, सिंधु और सतलज के बीच। उसके बाद बात करेंगे कुमायूं हिमालय होता है, कुमायूं हिमालय तो सतलज और काली के बीच होता है, सतलज और काली के बीच कुमायूं हिमालय। उसके बाद बात करेंगे तो नेपाल हिमालय होता है, नेपाल हिमालय की बात करेंगे तो कुमायूं और तीस्ता के बीच होता है। उसके बाद बात करेंगे एक और हिमालय असम हिमालय, असम हिमालय की बात करेंगे तो तीस्ता और दिहांग नदी के बीच हो जाएगा।
और बात करेंगे कि पंजाब हिमालय की लंबाई यहाँ से यहाँ कितना हो जाएगा, तो कितना होता है 560, 560 किलोमीटर। उसके बाद कुमायूं हिमालय की जो लंबाई है कम है, 320 है, 320 किलोमीटर है। उसके बाद नेपाल हिमालय की बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा है, नेपाल हिमालय की बात करेंगे तो 800 है, कितना है 800 है, जो ये आंसर है। और बात करेंगे असम हिमालय की तो 720 हो जाएगा। तो इसका सही answer option number B. Next question की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न में कौन सी झील राजस्थान में नहीं है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। मानस झील जो दिया हुआ है ना, मानसबल झील जम्मू कश्मीर में है, ठीक है, और सभी है जो राजस्थान में और दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद का गठन किस वर्ष किया गया, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा उन्नीस सौ तिरासी, उन्नीस सौ तिरासी। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि आर्य सभ्यता में मनुष्य के जीवन के आयु के अवरोही यानी कि क्रमानुसार निम्नलिखित चरणों में कौन सा विकल्प सही है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। पहले ब्रह्मचर्य होता है, उसके बाद गृहस्थ होता है, उसके बाद यानी कि वना वनप्रस्थ होता है, उसके बाद संन्यास होता है, तो ए यानी कि एक हो जाएगा। उसके बाद हम बात करेंगे, क्वेश्चन बोलेगा कि चार आश्रमों का वर्णन किसमें मिलता है, तो ज्वालोपनिषद में मिलता है, जबकि तीन आश्रमों का वर्णन छंदोपनिषद में। इसका सही आंसर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा गुप्त वंश के किस शासक को लिच्छवी यानी कि दौहित्र कहते हैं, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किसे? समुद्रगुप्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि महाबलीपुरम के सत्य पैगोडा किसके द्वारा संरक्षित कला के साक्षी है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, पल्लव का हो जाएगा। किसका? पल्लव के हो जाएगा, और पल्लव का हो जाएगा इसका सही आंसर। इसका जो निर्माण किया था यानी कि नरसिंहवर्मन प्रथम ने ही करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा दिल्ली के सुल्तान का पद संभालने से पहले बलबन किस सुल्तान का प्रधानमंत्री था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, नासिरुद्दीन का था। किसका? नासिरुद्दीन का था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है निम्न में से कौन सी सही सुमेलित है, तो देखते हैं कौन है जो सही सुमेलित है। तो कह रहा है कि सिख निजामुद्दीन औलिया चिश्ती संप्रदाय बिल्कुल सही है, बहाउद्दीन जकारिया सुहरावर्दी संप्रदाय ये भी सही है, करा मियाँ मीर कादिर सिलसिला ये भी सही है, और अहमद सरहिंदी नक्शबंदी संप्रदाय ये भी सही है, यानी कि टोटल सही हो जाएगा चार हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा दिल्ली में हुमायूं का मकबरा किसने बनाया था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, हाजी बेगम हो जाएगा। कौन? हाजी बेगम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो करा निम्नलिखित में से कौन सा एक फतेहपुर सीकरी में स्थित नहीं है, तो कौन है जो फतेहपुर सीकरी में नहीं है, तो इसका सही आंसर भी हो जाएगा मोती मस्जिद फतेहपुर सीकरी में नहीं है। मोती मस्जिद दो जगह है, एक दिल्ली में मोती मस्जिद जिसका निर्माण औरंगजेब करवाया था, एक मोती मस्जिद आगरा में है जिसका निर्माण शाहजहां कराया था, और पंचमहल, सलीम चिश्ती का मकबरा और मरियम पैलेस ये सब फतेहपुर सीकरी में है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि गुरु गोविंद सिंह के द्वारा खालसा पंथ की स्थापना किस वर्ष किया गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा सोलह सौ यानी कि निन्यानवे हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है क्वेश्चन में हम्म हम बयालीस नंबर क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। करा है जी कि नादिर शाह के आक्रमण के समय दिल्ली का शासक निम्नलिखित में कौन था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा मोहम्मद शाह था। कौन था? मोहम्मद शाह था, याद रखिएगा। और उसके बाद हम बात करेंगे तो करा है क्वेश्चन में कि बुनियादी शिक्षा का विचार सबसे पहले किसने प्रस्तुत किया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, महात्मा गांधी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है क्वेश्चन में कि निम्न ब्रिटिश व्यक्तियों में से किसने स्वीकार किया था कि अठारह का विद्रोह एक राष्ट्रीय विद्रोह था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा डिजरेली, डिजरेली हो जाएगा। जबकि बात करेंगे बी डी सावरकर ने भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के संज्ञा दिया था, यानी कि अठारह सौ सत्तावन को भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम के संज्ञा दिया था। अठारह सौ सत्तावन का प्रतीक चिन्ह रोटी और कह सकते हैं कमल और चपाती था, कमल और चपाती कह सकते हैं। और कहेगा अठारह सौ पील आयोग का संबंध किससे, तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है कि गोलमेज, कौन से गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी भाग लिए थे? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी जी भाग लिए थे। और ध्यान दीजिएगा जब द्वितीय गोलमेज की बात करेंगे तो कहेगा क्वेश्चन में कि गांधी जी किस जहाज से गए थे, तो याद रखिएगा राजपूताना नामक जहाज से ब्रिटेन गए थे। और तीनों गोलमेज सम्मेलन कहाँ हुआ था? लंदन में ही हुआ था, ब्रिटेन में। और तीनों गोलमेज में भाग लिए थे, बी आर अंबेडकर हो गया, तेज बहादुर सप्रू हो गया, ये तीनों गोलमेज में भाग लिए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है जी कि संविधान बनाते समय निम्नलिखित में कौन सा आदर्श प्रस्तावना में शामिल नहीं किया गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, समाजवादी, समाजवादी नहीं शामिल किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार की सूची से किसके शासनकाल के दौरान हटाया गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा मोरारजी देसाई के समय में। संपत्ति के अधिकार की बात करेंगे तो पहले अनुच्छेद तीस में वर्णित था, किसमें? अनुच्छेद इकतीस में वर्णित था, लेकिन इसको वर्तमान में हटा करके ये कह सकते हैं कि कानूनी अधिकार कर दिया गया है और अब इसको 300 के कम में शामिल कर दिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन तो इसका सही आंसर बी हो जाएगा, सैंतालीस का बी हो जाएगा मोरारजी देसाई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है पहले वित्त आयोग का गठन हुआ था, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सॉरी पहले वित्त, हाँ ठीक तो है, बी हो जाएगा उन्नीस सौ इक्यावन, उन्नीस सौ इक्यावन हो जाएगा। और पहले वित्त आयोग के अध्यक्षता कहेगा किसने किए थे, तो केसी नहीं होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा कर रहा है कि भारत के राष्ट्रपति के पास आपात अधिकार है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, तीन प्रकार के आपात अधिकार है। जैसे मैं कह सकते हैं कि राष्ट्रीय आपात जो अनुच्छेद तीन सौ बावन में, उसके बाद राष्ट्रपति शासन तीन सौ छप्पन में, उसके बाद वित्तीय आपात तीन सौ साठ में है। और भारत में अभी तक एक बार भी अब यानी कि वित्तीय आपात नहीं लगा है, कभी नहीं लगा है, जबकि राष्ट्रीय आपात तीन बार लग चुका है। एक बार भारत और चाइना के बीच युद्ध हुआ था उन्नीस सौ बासठ में, दूसरा बार उन्नीस सौ इकहत्तर में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था, तीसरा बार उन्नीस सौ पचहत्तर में आंतरिक अशांति के सम, के कारण लगा था। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है, भारत सरकार की संसदीय प्रणाली कहाँ से ग्रहण की गई है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि ब्रिटिश संविधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है, लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में प्रमाणित कौन करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, लोकसभा अध्यक्ष करता है। कौन? लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि भारत के संविधान में कौन सी अनुसूची राज्यसभा के सीटों के बंटवारे का निर्धारण करती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, चौथी अनुसूची। चौथी अनुसूची और तीसरी अनुसूची की बात करेंगे तो तीसरी में शपथ का वर्णन है, दूसरी की बात करेंगे तो दूसरी में वेतन का वर्णन है, उसके बाद पांचवी की बात करेंगे तो पांचवी में यानी कि अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में वर्णन है। और छठी अनुसूची की बात करेंगे तो चार राज्य असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम राज्यों के जनजाति के प्रशासन के बारे में उपलब्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है जी कि उच्चतम न्यायालय के से, सेवानिवृत्त न्यायाधीश के लिए कहां पर वकालत करने का मनाही है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि भारत के किसी भी न्यायालय में, यानी कि भारत के किसी भी न्यायालय में वो वकालत नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन, और सर्वोच्च न्यायालय के अभी मुख्य न्यायाधीश कौन है? तो पचासवें नंबर के है, कमेंट जरूर कीजिएगा। सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़ कौन है? डी वाई चंद्रचूड़ है, जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, डी वाई चंद्रचूड़ है ना, डी वाई चंद्रचूड़, हाँ पचासवें नंबर के, उन-, उनचासवें नंबर के यू ललित थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है निम्नलिखित में से किस समिति के रिपोर्ट में लोकपाल और लोकायुक्त संस्थाओं की स्थापना की सिफारिश की गई थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, प्रथम प्रशासनिक सुधार समिति। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में मुख्यमंत्री के कार्यों को परिभाषित किया गया है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, अनुच्छेद एक सौ सड़सठ। अनुच्छेद एक सौ सड़सठ इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि मोहिनीअट्टम नृत्य का विकास निम्नलिखित में से मूलतः किस राज्य में हुआ? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, केरला में हुआ। कहाँ? केरला में। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है कि पोत निर्माण यार्ड मंझगांव डाक यानी कि शिपयार्ड का स्थित है, मंझगांव, तो ये महाराष्ट्र हो जाएगा। कहाँ? महाराष्ट्र हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि केंद्रीय खाद्य प्रौद्योगिकी और अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, मैसूर हो जाएगा। कहाँ? मैसूर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है केंद्रीय मृदा संरक्षण बोर्ड के गठन कब किया गया था? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा उन्नीस सौ तिरपन में। कब? उन्नीस सौ तिरपन में। उसके बाद बात करेंगे, कहेगा मरुस्थल की समस्या के अध्ययन के लिए यानी कि केंद्रीय शुष्क कह सकते हैं, केंद्रीय शुष्क क्षेत्र अनुसंधान संस्थान यानी कि जिसको कजरी बोल सकते हैं, कहाँ स्थापित किया गया था? तो जोधपुर में। और कजरी की स्थापना कब हुआ था? तो उन्नीस सौ उनसठ में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्न में से किस देश के संसद का नाम राष्ट्रीय पंचायत है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, नेपाल के हो जाएगा। उसके बाद बात करेंगे तो भूटान के संसद का नाम तो शांगडो है, मालदीव के मजलिस है, मलेशिया के दीवान आ रहा है। तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है कि कार्टेजोना, कह रहा है कार्टोजेना प्रोटोकॉल का संबंध, तो इसका संबंध किससे है? तो एक हो जाएगा जैव सुरक्षा, देखिए जैव सुरक्षा समझौता से हो जाएगा। और ओजोन की बात करेंगे तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ओजोन संरक्षण से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि गैस जो धान के खेत से उत्सर्जित होती है तथा भूमि के तापमान में वृद्धि करती है वह है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, मीथेन हो जाएगा। क्या? मीथेन हो जाएगा। और मीथेन जानवर जुगाली करता है वहां पर भी। और मीथेन की बात करेंगे तो गैस में भी मीथेन पाया जाएगा। और मीथेन की बात करेंगे तो माइंस, जहाँ माइंस होता है ना वहाँ पर भी मीथेन उपस्थिति होता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कराए क्वेश्चन में कि जलवायु परिवर्तन का कारण है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, उपयुक्त सभी। ग्रीन हाउस गैस हो जाएगा, ओजोन परत का यानी कि क्षरण हो जाएगा, प्रदूषण सभी हो जाएगा। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि जैव विश्व जैव विविधता दिवस कब मनाया जाता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 22 मई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, और 22 मार्च की बात करेंगे तो बिहार दिवस और जल दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है निम्नलिखित राज्यों में यानी कि किसने भारत के सबसे बड़ी अंतर्देशीय लवणीय आर्द्रभूमि है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, गुजरात हो जाएगा। कौन? गुजरात हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं तो कह रहा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से किस राशि के लिए कोई मात्रक नहीं है, तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, अपेक्षित घनत्व का कोई मात्रक नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से किस मामले में कोई कार्य नहीं होता है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, एक गधा अपनी पीठ पर वजन लेकर चल रहा है, इसमें कोई कार्य नहीं हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में किसी संकुचित स्प्रिंग में समान लंबाई के स्प्रिंग से अधिक ऊर्जा होती है क्योंकि स्प्रिंग संकुचित होने के कारण इसमें निम्न में से कौन सी ऊर्जा निहित होती है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, स्थितिज ऊर्जा हो जाएगा। क्या? स्थितिज ऊर्जा।
नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्न में से किस समीकरण द्वारा संवेग की गणना की जाती है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, संवेग बराबर द्रव्यमान गुणे वेग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा क्वेश्चन में कि जब पानी से भरे हुए बीकर में एक कॉर्क और कील को रखा जाता है तो कॉर्क तैरता है जबकि कील डूब जाती है, इसका कारण क्या है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, लोहे के कील का घनत्व पानी के घनत्व से अधिक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी विद्युत चुंबकीय तरंग नहीं है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, अल्ट्रासाउंड, ये नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो ध्वनि का वेग, तो ये क्या हो जाएगा? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, सर्दियों की तुलना में गर्मियों में अधिक होता है। सर और, और देख लेते हैं ऑप्शन में, कह रहा है कि सर्दियों की तुलना में गर्मियों में कम होता है, सर्दियों सर्दी और गर्मियों में एक समान होता है, मौसम पर निर्भर नहीं करता है, तो करता है, सर्दियों की तुलना में गर्मियों में अधिक होता है, तो वो इसका डी हो जाएगा। और कमेंट करके आप भी बताइए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि जब प्रकाश से एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करता है तो इसकी गति पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, बढ़ेगा। क्या होगा? बढ़ेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है किसी यौगिक के सबसे यानी कि सबसे छोटी संभव इकाई को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर अणु हो जाएगा। क्या? अणु हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो करा निम्नलिखित में से कौन सी अधातु है जो तरल अवस्था में मौजूद है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, ब्रोमीन अधातु है जो तरल अवस्था में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है क्वेश्चन में कि समान रासायनिक गुण वाले दो तत्वों के लिए निम्नलिखित में कौन सा विकल्प सही है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, तत्वों के यानी कि तत्वों में संयोजित इलेक्ट्रॉनों की संख्या समान होगी, एक हो जाएगा इसका सही आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा करा परमाणु हथियार में उपयोग किए जाने वाले यानी कि सबसे समान समस्थानिक है, तो इसका सही आंसर एक हो जाएगा, यूरेनियम और प्लूटोनियम हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि परमाणु की ऑक्सीकरण स्थिति क्या प्रदर्शित करता है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, यौगिक का वास्तविक आवेश प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है कि आधुनिक आवर्त सारणी के समूह 18 के मूल तत्वों अपनी बाह्यतम कक्षा में 8 इलेक्ट्रॉन होने वाले को छोड़कर अन्य सभी को क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर सी हो जाएगा, निष्क्रिय गैस। निष्क्रिय गैस यानी कि ऑक्टेट होते हैं, ऑक्टेट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस हैलोजन का क्वथनांक उच्चतम होता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, आयोडीन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो कह रहा है कि हीरे के कार्बन परमाणु के बाहरी कोश में मुक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होती है? तो इसके सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। क्या इसका सही एक हो जाएगा, यानी कि शून्य होता है। कितना? शून्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में अयस्कों को गर्म करने की क्रिया क्या कहा जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, भंजन कहलाता है। क्या? भंजन। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है जी कि टॉक्सिकोलॉजी में निम्न में से किसका अध्ययन किया जाता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, यानी कि जहर का अध्ययन किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है मानव मानव शरीर में सबसे बड़ा अंग निम्नलिखित में से कौन सा है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, त्वचा हो जाएगा। जबकि कहेगा मानव शरीर के सबसे बड़ी ग्रंथि तो यकृत हो जाएगा, यकृत को लीवर, जिगर, कलेजा सब उसी को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा निम्नलिखित में से कौन सा तत्व यानी कि कौन सा ऊतक यानी कि जड़ों से खाद्य पदार्थों का परिस यानी कि परिसंचरण करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा जाइलम, और जाइलम जल का वहन भी करता है और फ़ूड का वहन फ्लोएम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में कौन सा समरूप अंग है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि लोबस्टर की पूंछ और व्हेल का फल हो जाएगा। और समरूप और एक समजात होता है। समजात अंग की बात करेंगे तो अंग समान होता है, कार्य भिन्न भिन्न और समरूप में इसका उल्टा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में कौन सा जीव मुकुलन द्वारा प्रजनन नहीं करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एनिलिडा। एनिलिडा की बात करेंगे तो एनिलिडा के अंतर्गत जोंक, केचुआ ये सब आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा है? करा है क्वेश्चन में कि छोटी आंत के आंतरिक सतह पर हजारों यानी कि अंगुलीनुमा आकृतियां निकली हुई होती है, उसे उन्हें क्या कहते हैं? इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि रसाकुर कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा सांस लेने को नियंत्रित करता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा मेडुला। मेडुला होता है जो ऐच्छिक क्रियाओं को भी नियंत्रित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि इनके गर्भाशय किसके माध्यम से योनि में खुलता है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, गर्भाशय ग्रीवा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में कौन सा पौधा यानी कि थैलोफाइटा के अंतर्गत नहीं है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, यानी कि फ्यूनेरिया हो जाएगा। और फ्यूनेरिया है ना जो ब्रायोफाइटा के वर्ग का पौधा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन करा है क्वेश्चन में कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत नहीं आता है? तो कौन नहीं आएगा? तो इसका सही आंसर डी हो जाएगा, यानी कि विनिमय, विनिमय यानी कि विनिर्माण, विनिर्माण है ना जो द्वितीय क्षेत्र में आता है।
और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे तो नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है कि प्रथम पंचवर्षीय योजना निम्नलिखित में से किस मॉडल पर आधारित है? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा हेराडोगर मॉडल। और प्रथम पंचवर्षीय योजना हेराडोगर मॉडल, द्वितीय पंचवर्षीय योजना पीसी महालनोबिस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कर रहा, तो नेक्स्ट क्वेश्चन में कह रहा है कि मिशन इंद्रधनुष की शुरुआत कब यानी कि कब हुई थी? तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा, दिसंबर 2014 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या करा करा है कि वैट मूल्यवर्धित कर वैट सबसे पहले किस राज्य में लागू किया गया था? तो इसका सही आंसर हरियाणा हो जाएगा और सबसे लास्ट में उत्तर प्रदेश में लागू हुआ था। अब हम छियानवे का आंसर बता देते हैं। छियानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। संतानवे की बात करेंगे तो संतानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अंठानवे की बात करेंगे तो अंठानवे का सही आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। निन्यानवे की बात करेंगे तो निन्यानवे के जब आप निकालिएगा तो इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर यानी कि बी हो जाएगा। और सौ की बात करेंगे तो सौ का सही आंसर ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। और मैथ को हम एक ही वीडियो यानी कि टोटल मैथ को कोशिश करेंगे कि एक ही वीडियो में डिस्कशन करें। तो बस आज भर इतना ही रहने देते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए। बस आज भर इतना ही। जय हिंद, जय भारत।